जय माता दी भक्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। माता रानी की कृपा आप सब पर बनी रहे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो आज की वीडियो हम लेकर आए हैं Navratri में कन्या पूजन का क्या महत्व है और जानते हैं चलिए कन्या पूजन से जुड़ी खास बातें। तो Navratri में 9 दिनों के व्रत के साथ कन्या पूजन का बड़ा महत्व है। कन्या पूजा के बिना Navratri का व्रत अधूरा माना जाता है, इसीलिए कन्या पूजा से जुड़ी कुछ बातों का जरूर ध्यान रखें। 15 अक्टूबर 2023 से शारदीय नवरात्रि की शुरुआत हो चुकी है। इस बार शारदीय नवरात्रि पूरे 9 दिनों की होगी और इसका समापन 23 अक्टूबर 2023 को होगा। इसके बाद 24 अक्टूबर 2023 को दशहरा मनाया जाएगा। Navratri में 9 दिनों तक माँ दुर्गा के 9 अलग-अलग स्वरूपों की पूजा उपासना की जाती है। इसके साथ ही Navratri में अष्टमी और नवमी के दिन कन्या पूजन का बड़ा महत्व है। Navratri की ashtmi Navmi Tithi को घर में छोटी कन्याओं को बुलाया जाता है और उन्हें भोजन खिलाया जाता है। कन्या पूजन के बिना Navratri का व्रत अधूरा माना जाता है। इससे व्रत का संपूर्ण फल नहीं मिलता, इसीलिए कन्या पूजन के बिना पारण नहीं करना चाहिए। चलिए जानते हैं कि कन्या पूजन के दौरान किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। कन्या पूजन के एक दिन पहले सभी कन्याओं को आमंत्रित करें। सभी कन्याओं और छोटे लड़कों के चरण स्पर्श करें और उन्हें साफ सुथरी जगह पर बिठाएं। इसके बाद उनकी कलाइयों पर मौली बांधें। सभी कन्याओं और लड़कों को तिलक लगाएं। इसके बाद उन्हें भोजन खिलाएं। कन्या पूजन के लिए हलवा पूड़ी का प्रसाद तैयार करें। बच्चों को प्यार से भोजन खिलाएं और अंत में उन्हें गिफ्ट देकर उनके पैर छुएं और उन्हें भेजें, भेजने के लिए जाएं उनके घर तक। तो कन्या पूजन से जुड़ी कुछ खास बातें मैं आपको बता देती हूँ। कन्या पूजन के दिन 9 से अधिक कन्याओं को आमंत्रित करना शुभ होता है। 2 साल की कन्या का पूजन करना बेहद शुभ माना जाता है। मान्यता है कि इससे घर की दरिद्रता दूर होती है और सभी बाधाओं से छुटकारा मिलता है। 3 साल की कन्या को त्रिमूर्ति का रूप माना गया है। कहते हैं कि 3 साल की कन्या की पूजा करने से घर में सुख समृद्धि और खुशहाली बनी रहती है। धार्मिक मान्यता है कि घर में सुख शांति के लिए 4 साल की कन्या का पूजन करना बेहद शुभ है। 5 साल की कन्या को रोहिणी कहा जाता है। इनकी पूजा करने से सभी रोग दोष से छुटकारा मिलता है। 6 साल की कन्या को कालिका का रूप माना जाता है। मान्यता है कि इनकी पूजा करने से सभी कार्यों में सफलता मिलती है। 7 साल की कन्या को चंडिका कहा जाता है। मान्यता है कि चंडिका का पूजन करने से घर में धन दौलत की कमी नहीं होती है।
आठ साल की कन्या को संभवी कहा जाता है। कहा <clears throat> कि आठ साल की कन्या का पूजन करने से सभी कार्यों में सफलता मिलती है। नौ साल की कन्या को माँ दुर्गा का रूप माना जाता है। मान्यता है कि नौ साल की कन्या का पूजन करने से शत्रुओं पर विजय मिलती है। मान मान्यता है कि दस साल की कन्या का पूजन करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। नवमी की अष्टमी व नवमी की तिथि बहुत खास मानी जाती है। चलिए जानते हैं इस साल की अष्टमी व नवमी तिथि कब है और इन दोनों तिथियों पर कन्या पूजन का मुहूर्त। तो रविवार से अक्टूबर 2023 रविवार से प्रारंभ हो चुके हैं नवरात्र। 15 अक्टूबर 2023 रविवार से शारदीय नवरात्र प्रारंभ हो चुके हैं और 24 अक्टूबर 2023 को माँ दुर्गा को धूमधाम के साथ विदा किया जाएगा। इस दिन विजयदशमी या दशहरा का पर्व मनाया जाएगा। यूँ तो नवरात्रि की हर तिथि का अपना महत्व है, लेकिन अष्टमी व नवमी तिथि बहुत महत्वपूर्ण मानी गई है। इन दो तिथियों को में लोग माँ भगवती को प्रसन्न करने के लिए कन्या पूजन करते हैं। नवमी को हवन भी किया जाता है। मान्यता है कि नवरात्रि में माँ दुर्गा पृथ्वी लोक पर आती हैं और भक्तों के दुख दर्द दूर करती हैं। तो <clears throat> Navratri की 2023 अष्टमी तिथि कब है? तो अष्टमी तिथि को माँ गौरी का विधिवत पूजन का विधान है। इस साल अष्टमी तिथि 21 अक्टूबर को रात नौ बजकर तिरपन मिनट से प्रारंभ होगी। 22 अक्टूबर को शाम सात बजकर अट्ठावन मिनट तक रहेगी। उदया तिथि मान्य होने के कारण अष्टमी तिथि 22 अक्टूबर 2023 रविवार को मनाई जाएगी। अष्टमी तिथि के कन्या पूजन का मुहूर्त। अष्टमी तिथि के दिन कन्या पूजन के कई शुभ मुहूर्त बन रहे हैं, जिसमें से एक सात बजकर इक्यावन मिनट ए एम से नौ बजकर सोलह मिनट ए एम तक रहेगा। फिर नौ बजकर सोलह मिनट ए एम से दस बजकर इकतालीस मिनट ए एम तक रहेगा। दस बजकर इकतालीस मिनट ए एम से बारह बजकर पाँच मिनट पी एम तक रहेगा। कन्या पूजन का एक अन्य शुभ मुहूर्त एक बजकर तीस मिनट पी एम से दो बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। तो ये था कन्या पूजन का शुभ मुहूर्त। नवरात्रि की नवमी 2023 का वह नवमी तिथि माँ सिद्धिदात्री को समर्पित है। इस साल अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि 22 अक्टूबर 2023 को रात सात बजकर अट्ठावन मिनट से प्रारंभ होगी और तेईस अक्टूबर को शाम पाँच बजकर चवालीस मिनट पर समाप्त होगी। उदया तिथि मान्य होने के कारण तेईस अक्टूबर 2023 सोमवार को नवमी तिथि मनाई जाएगी। तो नवमी तिथि का कन्या मुहूर्त, नवमी के कन्या पूजन का मुहूर्त होगा छः बजकर सत्ताईस मिनट ए एम से सात बजकर इक्यावन मिनट ए एम तक रहेगा। इसके बाद नौ बजकर सोलह मिनट ए एम से।